बहुत बहुत शुब कामना है प्रभू से प्राथना है कि नया साल आपके लिए खुब सारी खुश्यां लेगे आए आपको स्वस्त रखे खुश रखे दिल्ली में कुरोना बहुत तेजी से बड़ रहा करोना के केसिज रोज छलांगे मार रहे हैं लेकिन आज मैं आपके सामने डेटा लेके आया हूं यह दिखाने के लिए कि केसिज तो बढ़ रहे हैं लेकिन चिंता की कोई बात नहीं है पैनिक होने की कोई बात नहीं है सब को जिम्मेदारी से काम लेना है लेकिन पैनिक होने के कोई बात नहीं है पहले हम देखते हैं कि करोना के केसि किस तरह से बढ़ रहे हैं 29 दिसंबर को 923 केस आए 30 दिसंबर को 1313 केस एकदम से छलांग लग गई 31 दिसंबर को 1796 केस एक जनवरी को 2796 केस बढ़ गई एक दिन में डेली मतलब पिछले दिन 1796 आए था अगले दिन 2796 और आज जो शाम को रिपोर्ट आएगी उसमें लगबग 3100 के केस आने के जूरत है तो डेली केसिज धाई 3,000 क्रॉस कर रहे है तो इतनी तेजी से केसिज बढ़ रहे हैं एक्टिव केसिज एक्टिव केसिज होता है कि अभी तक डिली में डेली केसिज तो आज कितने नए मरीज हुए लेकिन सारे मरीज मिलाके जो अभी तक टोटल मरीज हैं इस वक्त दिल्ली में वो आज की डेट में 6,360 एक्टिव केसेज हैं 6,360 मरीज हैं तीन दिन पहले एक्टिव केसेज 2,91 थे तो मुटा मुटा मान लेते हैं कि 29 दिसंबर को लगबग 2,000 एक्टिव केसेज थे और कल लगबग 6,000 एक्टिव केसेज थे तीन दिन में 3 गुना बढ़ गए एक्टिव केसेज 29 दिसंबर को 2,000 एक्टिव केसेज थे एक जनवरी को 6,000 एक्टिव केसिस थे, तीन गुना बढ़ गए, लेकिन 29 दिसंबर को 262 अस्पताल के बेड ओक्यूपाइड थे करोना के मरीज्यों से, 262 टोटल सारे मिला के एरपोर्ट वाले इस सब मिला के 262 लोग अस्पतालों में एडमिट थे, और तीन दिन बाद एक जनवरी को 247 लोग अडमिट थे, थोड़े कमी हो गए, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि जो जो लोग करोना से बिमार हो रहे हैं, उन लोगों को लगबग किसी को भी अस्पताल जाने की जुरूट नहीं पड़ रही, सब लोग माइल्ड केसेज हैं, छोट उस वक्त 262 बैड भरे हुए थे, और एक जनवरी को 6,360 केस थे, तीन गुना केस हो गए थे और 247 बैड भरे हुए थे, आज की डेट में, लेटेस्ट जो हमारा हेल्थ बुलिटेन उसके इसाब से, केवल और केवल दिल्ली में 82 बैड ऑक्सीजन के, ऑक्सीजन के केवल 82 ब तो कोई भी पेशेंट ऐसा अस्पताल में नहीं आ रहा जिसको ऑक्सीजन की जरूर्ट पढ़ रही हो, जिसको आज हमारी तैयारी है 37,000 बैड की, दिल्ली में, आज दिल्ली सरकार 37,000 करोना के ऑक्सीजन बैड की तैयारी करके बैठी है, कि अगर जरूर्ट पढ़ेगी त 37,000 बैड हमारे पास तैयार है, और केवल 82 बैड इस टैम उक्यूपाइड है, जबकि 6000 से ज्यादा पेशेंट्स दिल्ली में करोना के हैं, तो इसका मतलब 0.22% बैड उक्यूपाइड है और 99.78% बैड खाली है, मैं ये भी देख रहा था कि अप्रेल के महीने में जब ये व देव आई थी जब आपको याद होगा कि अक्सीजन की कमी हो गई थी, लोग काफी संख्या में लोगों की डेथ हुई थी, बड़ी भयानक वेव थी, उस टाइम का मैं डेटा निकाल के देख रहा था, कि आज के मुकाबले में उस टाइम क्या हुआ था, जैसे आज मैंने पताया हमारे एक्टिव केसे आज लगबख 63 sot हैं, मार्च में 27 मार्च को दिल्ली में एक्टिव केसे 1600 थे, लगबख बराबर थे, आज 63 sot है उस टाइम जब सेकंड वेव आई थी अप्रेल के महीने में तब इतने ही जब एक्टिव केसे थे, दिल्ली में साड़े 1100 उस time दिल्ली में 145 ventilators इस्तेमाल हो रहे थे, 145 patients ventilator पे थे, आज 5 patients ventilator पे हैं, उस time daily 10 death हो रहे थी, आज कभी एक हो रही है, कभी जीरो हो रही है, कभी एक हो रही है, ये केवल मैं ये दिखाने के लिए दिखा रहा हूं कि इस वक्त जो करोना है वो इतना mild है, इतना mild है और asymptomatic है उसी तरह से मैंने देखा एक अप्रेल 2021 को पिछली साल जब सेकंड वेव आई थी डेली केसिज आज डेली केसिज लगबग 2700 कल डेली केसिज थे कल 2700 केस आये थे जब एक अप्रेल को 2700 के करीब जब केसिज आये थे डेली उस टाइम oxygen beds, 1700 oxygen beds occupied थे दिली में, 1700, आज केवल 82 beds occupied हैं, उस टाइम 231 patient ventilator पे थे, आज केवल 5 patient ventilator पे हैं, डेली उस टाइम 10 लोगों की डेथ हो रही थी, आज 1 या 0 patients की डेथ हो रही है, ये सारी चीजे मैंने आपको आज इसलिए बताई कि panic करने की, चिंता करने की जरासी भी जरूरत नहीं है, मेडिया से भी मेरा निवेदन है कि बिलकुल भी हम panic ना फैलाएं, बिलकुल भी हम लोगों को चिंतित ना करें, जिम्मेदार रहना हैं, मास्क पहनना हैं, social distancing करनी हैं, साबून से हाथ दोने हैं, पैनिक नहीं करना हैं एक तो ये करोना बहुत, बहुत ही माइल्ड है, बहुत ही माइल्ड है, दूसरा आपकी सरकार पूरी तरह से तयार है, आपके साथ खड़े हैं, नमस्कार